नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं Bandhan Bank के बारे में। भारी तेजी देखने को मिली है, सात परसेंट ऊपर क्लोज हुआ है। तो आगे आने वाले दिनों में कौन से लेवल्स और टारगेट्स हमें देखने को मिल सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे, और साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए। लेकिन इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए और साथ ही साथ हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए बात करते हैं Bandhan Bank के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि Bandhan Bank का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है थ्री हंड्रेड एंड इलेवन रुपीज़, जो कि है सेवन पॉइंट वन वन परसेंट ऊपर। अच्छी खासी तेजी हमें यहाँ पर देखने को मिली है। अगर बात करें इसके 52 वीक लो के बारे में तो है 152 का लेवल, जिसके बाद हमें अच्छी खासी यहाँ पर तेजी देखने को मिली है। स्टॉक ऑलमोस्ट डबल हो चुका है अपने 52 वीक लो से। अगर बात करें 52 वीक हाई के बारे में तो वो है सिक्स फिफ्टी रुपीज़। आप देख सकते हैं कि अपने 52 वीक हाई से अभी भी 50% के करेक्शन पर ही मिल रहा है। अगर बात करें टेक्निकल रेटिंग के बारे में तो टेक्निकल रेटिंग हमें यहाँ पर वैल्यू बुलिश बता रहे हैं। वैल्यूएशन के बारे में भी बात कर लेते हैं तो मार्केट कैप है फिफ्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास की, पी रेशियो है सिक्सटीन पॉइंट फाइव सेवन, जबकि इंडस्ट्री का पी ट्वेंटी फोर पॉइंट टू वन है, यानी कि इंडस्ट्री के पी से कम ही पी पर हमें अवेलेबल है। प्राइस टू बुक रेशियो की बात करें तो फोर पॉइंट थ्री वन का प्राइस टू बुक रेशियो यहाँ पर दिखाई देता है। डिविडेंड यील्ड भी काफी अच्छा है, जीरो पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट का डिविडेंड यील्ड दिखाई दे रहा है। अब चलते हैं चार्ट्स पर, कैसी सिचुएशन वहां पर बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि मार्केट क्रैश से पहले 450 के आसपास ये ट्रेड करता था, लेकिन उसके बाद अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। 150 के आसपास सपोर्ट लेने के बाद फिलहाल ये 300 के ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं एक महीने पहले ये 200 के आसपास सपोर्ट लिया था और उसके बाद फिलहाल ये 300 के ऊपर दिखाई दे रहा है। तो आप समझ सकते हैं एक महीने के अंदर के टाइम होराइजन में हमें इसने फिफ्टी परसेंट के धमाकेदार रिटर्न्स दे दिए हैं। करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो हंड्रेड डेज के ईएमए को इसने आज ही क्रॉस किया है। हंड्रेड डेज का जो ईएमए है वो है टू नाइंटी नाइन का लेवल, और जो करंट क्लोजिंग हमें देखने को मिली है वो है थ्री हंड्रेड एंड ट्वेल्व के आसपास। नेक्स्ट मूविंग एवरेज जो हमें दिखाई देता है वो है टू हंड्रेड डेज का मूविंग एवरेज, जो कि कैलकुलेट होकर थ्री सिक्सटी एट होकर आता है। अलग अलग इंडिकेटर्स के बारे में जान लेते हैं। मनी फ्लो इंडेक्स का जो नंबर कैलकुलेट होकर आता है वो है सिक्सटी नाइन पॉइंट वन थ्री। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें रिवर्सल देखने को मिला है मनी फ्लो इंडेक्स के नंबर में, जो कि स्ट्रेंथ को ही दर्शाता है। अब बात कर लेते हैं इसके आरएसआई के नंबर के बारे में। तो आरएसआई का जो नंबर कैलकुलेट होकर आता है वो है सिक्सटी नाइन पॉइंट नाइन सेवन। यहाँ पर भी हमें अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है और सिक्सटी नाइन का जो नंबर है वो स्ट्रेंथ को ही दर्शाता है। एमएसीडी के बारे में भी बात कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं एमएसीडी ने थोड़े समय पहले ही हमें यहाँ पर बुलिश क्रॉसओवर दिया है और उसके बाद यहाँ पर अच्छी खासी तेजी हमें देखने को मिली है।
अब बात कर लेते हैं बॉलिंजर बैंड के बारे में। बॉलिंजर बैंड के लोअर बैंड के आसपास सपोर्ट लेने के बाद जो कि 200 का ही लेवल था, उसके बाद ये अभी अपर बैंड के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। मीडियन जो कैलकुलेट होकर आता है वो 250 का लेवल, अगर लोअर बैंड के बारे में बात करें तो फिर से 200 का लेवल ही दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको पिवट पॉइंट्स भी दिखाना चाहूँगा, वहाँ पर कैसी सिचुएशन है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। पिवट लेवल जो कैलकुलेट होकर आता है वो 225 का लेवल, जिसको ये ऑलरेडी तोड़ चुका है। आगे का रेजिस्टेंस भी ऑलरेडी तोड़ चुका है, लेकिन आज जो इसने रेजिस्टेंस तोड़ा है वो है 294 का लेवल। यहाँ पर वो सस्टेन हो पाता है या नहीं, ये तो आगे आने वाले दिनों में ही पता चलेगा, लेकिन आगे जो इसे रेजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है वो है 362 का लेवल, जो कि 200 डेज के ईएमए के बहुत ही आसपास है। अगर बात करें नीचे के लेवल्स के बारे में तो 187 का सपोर्ट यहाँ पर बनकर आता है, उससे भी नीचे जाए तो 157 का भी सपोर्ट यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हालांकि इतनी ज़्यादा गिरावट आगे आने वाले कुछ ही दिनों में हो जाएगी, इसकी संभावनाएं कम ही बनकर आती है। अब मैं आपको ऑल टाइम चार्ट दिखाना चाहूँगा, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा कैसी मूवमेंट वहां पर बनती हुई दिखाई दे रही है। तो आप देख सकते हैं लिस्टिंग के बाद हमें अच्छी खासी तेजी देखने को मिली थी। 700 के आसपास अपना ऑल टाइम हाई बनाने के बाद ये शेयर काफ़ी नीचे आ चुका था और एक ही रेंज में ये एक साल तक ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया था, लेकिन वो रेंज भी टूट गई जब मार्केट में भयंकर गिरावट देखने को मिली थी और 150 के आसपास सपोर्ट लेने के बाद फिलहाल ये शेयर 300 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। पोजीशंस के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आपने बहुत ही ज़्यादा ऊपर इसमें पोजीशन बना रखी है तो मेरा मानना है आप इसमें होल्ड कर सकते हैं। ओवरऑल अच्छा बैंक है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग बैंक है, तो इसमें होल्ड करने में कोई भी परेशानी मुझे दिखाई नहीं दे रही है और इतनी ज़्यादा कम भाव पे आपको लॉस बुक करने की राय मैं नहीं दूंगा। अगर आपने इसमें नीचे पोजीशन बना रखी है, अगर आपने लॉन्ग टर्म investing के लिए लिया है तो आप इसे कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो मेरा मानना है प्रॉफिट बुकिंग के बारे में आपको सोचना चाहिए। ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट ऊपर है एक ही महीने के टाइम होराइजन में, और साथ ही साथ हमने देखा कि बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के आसपास से ऑलरेडी ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो मैं टेक्निकल करेक्शन यहां पर देखने को मिल सकता है। फ्रेश बाय की जब तक बात है तो करंट मार्केट प्राइस पे फ्रेश बाय करना काफ़ी रिस्की हो सकता है, क्योंकि हमने देखा कि अभी ही इसने 100 डेज के ईएमए के ऊपर क्लोजिंग दी है, वहां पर ये सस्टेन हो पाता है नहीं, ये तो आगे आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। और साथ ही साथ बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर भी काफ़ी ऊपर है, तो इसमें हमें टेक्निकल करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो लेवल्स के बारे में बात कर लेते हैं, कौन से लेवल्स है जिसे हम कंसिडर कर सकते हैं। तो मेरा मानना है जो एग्रेसिव इन्वेस्टर है उन्हें 225 से 250 की जो रेंज है उसे कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि हमने देखा जो पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता था वो था 225 का लेवल, और जो 250 का लेवल है वहां पर हमें 50 डेज का ईएमए और 20 डेज का ईएमए वही हमें दिखाई देते हैं। तो ये जो रेंज है 225 से 260 के आसपास की रेंज, वहां पर हमें सपोर्ट एक्सपेक्ट करनी चाहिए और एग्रेसिव इन्वेस्टर इसे कंसिडर कर सकते हैं फ्रेश बाय के लिए। अगर बात करें पेशेंट इन्वेस्टर के बारे में, अगर आप वेट करना चाहते हैं तो मेरा मानना है 180 के आसपास अगर आपको ये मिलता है तो इसमें अच्छी खासी पोजीशन बनानी चाहिए। अच्छा ये प्राइस है लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि हमने देखा कि 187 के आसपास हमें पिवट पॉइंट्स का सपोर्ट भी बनकर आता था, तो वो लेवल एक अच्छा लेवल हो सकता है पेशेंट investing के लिए।
कौन सा लेवल आपको चूज करना है बाइंग के लिए ये तो मैं आपको ही छोड़ूंगा, आपको डिसाइड करना है कौन से लेवल पर आप बाइंग करना चाहते हैं। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.